So, hey what's up guys, so कैसे हैं आप लोग तो लेकर आचको हमें यहाँ पर जो है दोई प्रोसे रिलेटीर अपडेट्स So, सबसे बहले शुरुआत कते हैं मैंस फीजी के अटगरी की जहाँ पर की compete करने गए है इमरान खान तो बात करें यहाँ पर जो है इमरान खान की placing और फीजी की तो guys अभी तो प्री जजेजिंग का राउंडी खतम हुए है So, अभी तक clear photos नहीं आई हैं यहाँ पर लेकि यहाँ इन फोडोस के basis पर कह सकते हैं कि यहाँ पर इमरान खान जो है वो अभी जो है फर्स्ट कोल आउट में है और टो फाई में जो है अपनी जगा को प्लेस कर सकते हैं तो अभी तो प्रिजजिंग का राउंड ही खतम हुआ है, अभी फाइनल्स में देखते हैं कि इम्रान खान की प्लेसिंग है वो कैसे आते हैं, वैसे जो भी दूबाई प्रो से लेटेड अपडेट्स होंगे आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे, तो नेक्स लेकर आचुका मैं यहाँ पर मनोर सरंग पानी की फूल फिजिक दूबाई प्रो की, तो यहाँ पर कॉम्पेटिशन में काफी बहतरीन परफॉर्म कर रहे थे, और थर्ड कोल आउट में रहे हैं अभी तक जो मनोर सरंग पानी, तो अवरोल फिजिक की बात करें तो मेरे उपिनल से काफी बहतरीन पैकेश हो किया है, अपने दम पर बाहर कंपीट करना और वहाँ पर इतनी बहतरीन फिजिक को लाना काफी बड़ी बात रती है, और फर्स डेब्यू शो है और काफी बहतरीन फिजिक को शो करें, अवरोल symmetry की बात करें तो काफी बहतरीन लेकर रहे थे sharp और एक्तम पील्ड फीजीक को लेकर रहे थे so मेरे opinion से काफी बहतरीन फीजीक लाई थी so अभी देखते हैं कि इनकी जो placement है वो कौन सी आती है अब जो थर्ड कोल आउट में रहे है so last में बात करते हैं यहाँ पर जो classic फीजीक केटागरी में compete करने गए Michael Dabble की तो personally guys यहाँ पर जो आप Michael की जो है यह tanning की फोटो देखो इसमें Michael की जो फीजीक है drastically इतनी ज़ए शाप और पील्ड लग लिए है न कि मानों पूरे के पूरे लाइन अप को जो है डिस्ट्रोई कर देंगे so यही हुआ यहाँ पर भी जो है फीजीक को काफ़ याप पीक और एकदम जो शाप लेकर आए है so clearly आप देख सकते कि Michael ने काफ़ी अच्छा और बहतरीन पैकेज लाया overall symmetry की बात करें तो काफ़ी बहतरीन लग रहे है लाइन अप काफ़ी अच्छा है पर लेकिन Michael दैबॉल यहाँ पर जो लाइन से भी जो हाँ काफ़ी बहतरीन फीजीक को लेकर आए है especially इनकी जो back, glutes और hamstring की जो separation है वो clearly काफ़ है dangerous है बड़े बड़े athletes को जो है defeat कर दे रहा है माइकल ने काफ़ी अच्छा package हो किया यहाँ पर फर्स कोल आउट में है मेरे उपिन से यहाँ जो winner रहेंगे वो भी माइकल दावुल ही रहेंगे अभी देखते हैं कि माइकल की प्लेसिंग है वो कौन सी आती है वैसे अभी प्रीजजिंग खतम हुई है सो फाइनल भी हो जाएंगे अभी सो वहीं बात करेंगे अब जो 212 डिवीजन की तो 212 डिवीजन में जो कंपीट कर रहे है वो है पीटर मोलनार तो पीटर मोलनार के अगर फिजीक की बात करें तो थोड़े से जोड़े सोफ्ट दिखाए दे रहे हैं तो काफी बहतरीन लग रहे हैं ओवरोल फीजिक में जो मसल मास है काफी अच्छा है पर लेकिन फीजिक जो वो थोड़ी से सोफ्ट दिखाई दे रही है तो अभी देखते हैं कि फाइनल्स में जो पीटर का पहोंस है वो कैसा रहता है तो उनसे भी लेटर जो भी अपडेट्स होंगे आपको इसी चैनल पर मिल जाएंगे और ऐसी बोड़ी बिलिंग से लेटर अपडेट्स और वीडियो के लिए चैनल को जहां सब्सक्राइब कर ले थैंक्स पोर वोचिंग